हेलो दोस्तों कैसे हो आप लोग स्वागत आपका अमारे इस यूटूब चैनल टोटल इस्टडी पर आज मैं आप लोग को फिर एक कहानी सुनाने वाला हूँ कहानी का टापिक है अपनी तुलना दूसरों से ना करें बहुत ही मज़ा आने वाला है इस कहानी में स्किप करके मत देखना अंध तक जरूर देखना चलिए मज़ शुरू करते हैं एक बार की बात है किसी जंगल में एक कववा रहता था वो बहुत ही खुश था क्योंकि उसकी ज्यादा इच्छाय नहीं थी वा अपनी जिंदगी से संतुष्ट था लेकिन एक बार उसने जंगल में किसी हंस को देख लिया और उसे देखते ही सोचने लगा कि ये प्राड़ी कितना सुन्दर है ऐसा प्राड़ी तो मैंने पहले कभी नहीं देखा इतना साफ और सफेद यह तो इस जंगल में आवरो से बहुत सफेद और सुन्दर है इसलिए यह तो बहुत खुस रहता होगा कववा हनस के पास गया और पूछा भाई तुम इतने सुन्दर हो इसलिए तुम बहुत खुस होगे इस पर हनस ने जवाब दिया हाँ मैं पहले बहुत खुश रहता था, जब तक मैंने तोते को नहीं देखा था, उसे देखने के बाद से लगता आए कि तोता धर्ती का सबसे सुन्दर प्राड़ी है, हम दोनों के सरीर का तो एक ही रंग है, लेकिन तोते के सरीर पर दो-दो रंग हैं, उसके गले में लाल रंग का घेरा और वो सूर्ख हरे रंग का था, सच में वो बेहद खुबसूरत था, अब कववे ने सोचा कि हंस तो तोते को सबसे सुन्दर बता रहा है, तो फिर उसे देखना होगा, कववा तोते के पास गया और पूछा, भाई तुम दो-दो रंग पाकर बड़े खुश होगे, इस पर तोते ने कहा, हाँ मैं तब तक खुश था, जब तक मैंने मोर को नहीं देखा था, मेरे पास तो दो ही रंग हैं, लेकिन मोर के सरीर पर तो कई तरह के रंग हैं, अब कववे ने सोचा सबसे ज़्यादा खुश कौन है, यह तो मैं पता करके ही रहूंगा, इसलिए अब मोर से मिलना ही पड़ेगा, कववे ने मोर को जंगल में ढूड़ा, लेकिन उसे पूरे जंगल में एक भी मोर नहीं मिला, और मोर को ढूंटते ढूंटते वह चिड़िया घर में पहुँच गया, तो देखा मोर को देखने बहुत से लोग आय हुए हैं, और उसके आसपास अच्छी खासी भीड है, भाई तुम दुनिया के सबसे सुन्दर जीव हो, और रंग बिरंगे हो, तुम्हारे साथ लोग फोटो खिचवा रहे थे, तुम्हें तो बहुत अच्छा लगता होगा, और तुम तो दुनिया के सबसे खुश जीव होगे, इस पर मोर ने दुखी होते हुए कहा, भाई अगर सुन्दर हूँ, तो भी क्या फर्क पड़ता है, मुझे लोग इस चिडिया घर में कैद करके रखते हैं, लेकिन तुम्हें तो कोई चिडिया घर में कैद करके नहीं रखता, और तुम जहां चाहो अपनी मर्जी से घूम फिर सकते हो, इसलिए दुनिया के सबसे संतुष्ट और खुश जीव तो तुम्हें होना चाहिए, क्योंकि तुम आजाद रहते हो, कववा यह बात सुनकर हैरान रह गया, क्योंकि उसके जीवन की अहमियत कोई दूसरा बता गया, दोस्तो, ऐसा ही हम लोग भी करते हैं, हम अपनी खुशियों और गुड़ों की तुलना दूसरों से करते हैं, ऐसे लोगों से जिनका रहन सहन का माहौल हमसे बिलकुल अलग होता है, हमारी जिन्दगी में बहुत सारी ऐसी चीजें होती हैं, जो केवल हमारे पास हैं, लेकिन हम उसकी अहमियत समझ कर खुश नहीं होते, लेकिन दूसरों की छोटी खुशी भी हमें बड़ी लगती हैं, जबकि हम अपनी बड़ी खुशियों को इग्नोर कर देते हैं, इसलिए हमें अपनी खुशी में ही खुश रहना चाहिए, जाते जाते मैं आपसे एक बात कहना चाहता हूँ, अगर आपको कहानी पसंद आया हो, तो वीडियो को लाइक करना और सेयर करना मत भूलना तथा चैनल को सब्सक्राइब जरूर से करिएगा, क्योंकि सब्सक्राइब करना बिलकूल फिरी होता है, बाइब बाइब